नमस्कार दोस्तों, Top Defence News की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे BrahMos LACM यानी कि ब्रह्मोस मिसाइल का नया वर्जन जो कि सफल टेस्ट किया गया है। रेंज बढ़ने से बढ़ेगा सेना की ताकत। Indian Army यानी कि भारतीय सेना ने यहाँ पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूहों से अपनी अत्याधुनिक cruise missile का सफल परीक्षण किया है। यह ब्रह्मोस की यदि हम बात करेंगे न्यू अपडेट है जिसको यहाँ पर अपडेट किया गया है, यानी कि ज़्यादा स्पीड को बढ़ाया गया है, तो इसका एक्सटेंडेड रेंज भी बढ़ाया गया है, जहां पर ब्रह्मोस के तहत ये आगे आ रहा है। इसको एक अटैकिंग cruise missile के तहत लॉन्ग रेंज मिसाइल के तहत अपडेट किया गया है, जिसमें 450 किलोमीटर के तहत अपडेट किया गया है। इसको अक्टूबर 10 2023 को अज्ञात द्वीप से दूसरे द्वीप पर बनाया गया टारगेट पर सटीक इस्तेमाल यानी कि निशाना लगाया गया था। भारत ने अपने सबसे लेकिन सबसे खतरनाक ब्रह्मोस सुपरसोनिक cruise missile का लैंड यहाँ पर अटैक वर्जन का सफल परीक्षण किया है। इस मिसाइल का परीक्षण अंडमान और निकोबार द्वीप समूह से एक अज्ञात द्वीप से किया गया है, जिसने दूसरे द्वीप बिरान यदि मैं बात करूं द्वीप पर लगाया गया है, टारगेट को ध्वस्त कर दिया है। आज हुआ परीक्षण यदि हम बात करेंगे, इससे पहले जो परीक्षण किया गया था उसका मकसद ये था कि इस मिसाइल के रेंज को बढ़ा दिया जाए। जमीन से जमीन पर मार करने वाली इस मिसाइल के रेंज को बढ़ाकर अब 450 किलोमीटर से ज़्यादा कर दिया गया है। इस मिसाइल की लंबाई 28 फीट लंबी है। यह 3000 केजी वजन है और इसमें 200 केजी की पारंपरिक और परमाणु हथियार लगाया जा सकता है। जो इमेज आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, इस मिसाइल के रेंज यह 300 किलोमीटर से लेकर 800 किलोमीटर तक की दूरी के बीच जा सकता है। यदि मैं बात करूं, जैसे धीरे-धीरे इसका स्पीड को बढ़ाया जा रहा है, इसका गति ऐसे है कि सबसे ज़्यादा घातक बनाता है। यह 4300 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हमला करता है, यानी एक दशमलव बीस किलोमीटर प्रति सेकंड से इसका छूटने के बाद दुश्मन का बचना या हमला करने का मौका नहीं मिलता है। यदि मैं बात करूं, इससे पहले भारतीय वायुसेना यानी कि इंडियन एयरफोर्स ने ब्रह्मोस की यदि हम बात करेंगे एक्सटेंडेड एयर वर्जन की अपडेट किए थे, जहां पर सुखोई थर्टी एम के आई से सफल सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था। यह मिसाइल एंटी सेफ विशिष्ट यानी सुखोई से इस मिसाइल को दागाकर दुश्मन की जंगी जहाज को डुबाया जा सकता था। इस परीक्षण के दौरान यदि हम बात करेंगे, इस मिसाइल के टारगेट शिप की ध्वस्त कर दिया है। इस मिसाइल का रेंज 400 किलोमीटर है। यदि मैं बात करूं, इसे टेस्टिंग के साथ साथ ही भारतीय वायुसेना में सुखोई फाइटर जेट से जमीन या समुद्र में लंबी दूर करने के बाद इस टारगेट पर इसका निशाना लगाया गया था। इसका मारक क्षमता हासिल कर लिया गया था। यदि मैं बात करूं, precision ट्रैक्स करने की क्षमता भी बढ़ाया गया था, यानी फाइटर जेट से समुद्र में 400 किलोमीटर दूरी मौजूद दुश्मन की जंगी जहाज को नष्ट किया जा सकता है। और एक अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, कुछ ही महीना पहले ही इसे फाइटर जेट से इंडियन नेवी यानी कि भारतीय नौसेना की डेक मार्शल जहाज पर ब्रह्मोस मिसाइल का लाइव फायर किया गया था। भारत सरकार अपने टेक्निकल मिसाइल का रेंज बढ़ रही है। भारतीय वायुसेना को 40 Sukhoi thirty M K I fighter jet पर ब्रह्मोस cruise missile तैनात किया गया था। जो अपडेट आ रहा है friends, BrahMos supersonic cruise missile के पूरी तरह से देश में ही विकास किया जा रहा है। इसका यदि मैं बात करूं रेजिमेंट इंजन, जो रेजिमेंट इंजन है वो तकनीक का उपयोग किया जा सकता है ताकि इसका गति और सटीकता और ज़्यादा घातक हो जाए। ब्रह्मोस मिसाइल हवा से यदि मैं हवा से भी मार्ग बदला में सक्षम हो सकता है, यानी कि चलते फिरते टारगेट को भी कहीं पर वो मॉडिफाई कर सकता है, उसको ध्वंस कर सकता है। यह 10 मिनट की ऊंचाई, जो अपडेट आ रहा है 10 मीटर की ऊंचाई पर उड़ने और साथ ही साथ भरने से सक्षम रखता है, यानी दुश्मन की राडर को धोखा देने और इसे बखूबी आता है और उस हिसाब से ये आने वाला दिन में अपना काम सही वे से कर सकता है।